Hello student, welcome on our YouTube channel classroom study. Student, आज का हमारा टॉपिक है purchase of own debentures from open market. Okay, ये एक मेथड है आपका for the redemption of debentures. तो ये क्या मेथड है, इसको कैसे यूज़ करते हैं, साथ ही इसके क्या बेनिफिट होंगे कंपनी को और क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा, ये सब हम आज की वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके स्टूडेंट, तो जैसा कि हमारा टॉपिक है purchase of own debentures from the open market, means company जो है अगर रिडम्पशन करना चाहती है अपने debentures का, अपने मार्केट से debentures को कम करना चाहती है आउटसाइडर्स होल्डिंग को, तो ये एक मेथड या ये एक ऑप्शन है जो यूज़ कर सकती है कंपनी। इस ऑप्शन के थ्रू क्या करती है कंपनी, मार्केट में जाती है, मार्केट में उसके debentures का प्राइस जब कम होता है market price than the nominal value, face value, तो कंपनी उनको रीपर्चेज कर लेती है फ्रॉम द आउटसाइडर्स। ओके, और ऑल्सो कॉल्ड कि ऑन परचेज कर लेती है, अपने debentures वापस ले लेती है, you can say buy back कर लेती है। लेकिन बाय बैक जो है इक्विटी शेयर्स के लिए यूज़ करता है, debentures के लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो कंपनी अगर बाय बैक करती है ना, अपने debentures को दोबारा परचेज करती है, मार्केट से रीपर्चेज करती है, तो वो दो पर्पज़ से परचेज कर सकती है। ओके, टू पर्पज़ क्या हो सकते हैं आपके, फॉर इमीडिएटली कैंसिलेशन और for as an investment of own debentures. Okay, immediately cancellation मतलब कंपनी ने जैसे ही रीपर्चेज किए मार्केट से, इमीडिएटली उनको कैंसिल कर दिया। ओके, इमीडिएटली उनको डिस्ट्रॉय कर दिया। तो कंपनी जब इमीडिएटली उनको कैंसिल डिस्ट्रॉय कर देगी तो जो डिबेंचर होल्डर्स थे उनकी इमीडिएटली जो होल्डिंग है वो कैंसिल हो जाएगी, मीन्स उतने नंबर ऑफ debentures मार्केट से हमारे रिडीम हो जाएंगी कंपनी के। ओके, और अगर company as a investment purchase करती है तो सेम हमारे जो आउटसाइडर्स हैं, आउटसाइडर जो होल्डर थे, डिबेंचर होल्डर, उनकी मेंबरशिप तो कैंसिल हो जाएगी, बट कंपनी की मेंबरशिप अराइज हो जाएगी उतने नंबर ऑफ शेयर्स के लिए जितने कंपनी ने एज ए इन्वेस्टमेंट परचेज किया है। तो कंपनी जब बायबैक करती है, means on purchase of debentures करती है, तो उसके दो इफेक्ट होते हैं। क्या दो इफेक्ट होते हैं कि कंपनी एक तो पेमेंट करेगी debentures होल्डर्स को, पेमेंट तो करना ही पड़ेगा आपको जिस भी प्राइस पर आप परचेज करें उतना, और सेकेंडली क्या होगा, उतनी नंबर ऑफ debentures हमारे मार्केट से कम हो जाएंगे, उतने नंबर हमारे debentures की रिडम्पशन हो जाएगी, मीन्स उतनी लायबिलिटी जो कंपनी की है वो रिड्यूस हो जाएगी। क्लियर? तो अब इसके बेनिफिट क्या होंगे कंपनी को? बेनिफिट ये है कि कंपनी मार्केट प्राइस पर परचेज करती है हमेशा debentures को, रीपर्चेज करती है मार्केट प्राइस पर, और मार्केट प्राइस आपका हमेशा ही फेस वैल्यू से कम होता है। मीन्स अगर आपका फेस वैल्यू हंड्रेड है, मार्केट वैल्यू नाइन्टी है, तो आप परचेज़ कर लेंगे, तो मीन्स आपको टेन रुपीज़ का बेनिफिट इमीडिएटली हो गया यहाँ पर ही डायरेक्टली। ओके, तो ये बेनिफिट है। और सेकेंडली कि कंपनी को अगर रिडम्पशन करना था ऑन प्रीमियम, प्रीमियम पर रिडम्पशन करना था, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन, राइट। तो कंपनी अगर बाय बैक कर लेती है इमीडिएटली, उनको ऑन परचेज कर लेती है मार्केट से, तो कंपनी को ये बेनिफिट भी हो जाएगा इनडायरेक्टली कि उसको प्रीमियम नहीं देना पड़ेगा फिर उन पर्टिकुलर डिबेंचर होल्डर्स को। ओके, सेकंड बेनिफिट ये। और थर्ड बेनिफिट ये है कि कंपनी ने अगर बाय परचेज कर लिया debentures को तो फर्दर उसे क्या है, इंटरेस्ट ऑन debentures नहीं देना पड़ेगा। ओके, तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं जो कंपनी को होते हैं अगर company on purchase of debentures करती है from the open market. Clear? तो अब चलिए देख देखते हैं इसकी अकाउंटिंग एंट्रीज क्या होंगी। ओके, तो इसकी एंट्री हम देखेंगे same for the immediately cancellation as well as when the company purchase for as an investment. Clear? तो अगर as for immediately cancellation company purchase करे तब भी when no sinking fund exist, और सेकेंडली ऑप्शन सेकंड केस की when sinking fund exist. Okay, sinking fund भी also called debenture redemption fund. Okay, तो सिंकिंग फंड क्या होता है, इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, क्या लेजर्स बनाते हैं, ये सब हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में किया है, तो अगर आपने नहीं देखा तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ओके, तो चलिए एंट्री क्या होती है फर्स्ट केस में for immediately cancellation as well as when sinking fund not exist. Okay, so ये आपका देखिए when no sinking fund exist immediately cancellation. First entry क्या है, इमीडिएटली कैंसिलेशन है तो इमीडिएटली कंपनी को क्या है, प्रॉफिट या लॉस जो भी है वो हो जाएगा। Debentures account debit to bank to profit on cancellation, अगर प्रॉफिट है तो। अगर सेकेंडली अगर लॉस है तो लॉस को डेबिट करेंगे आप, debenture account debit, loss on redemption debit to bank. Bank में हमेशा वही प्राइस आएगा जो भी आप पे कर रहे हैं for the purchase of repurchase of debentures. और अगर प्रॉफिट हुआ है आपको ऑन परचेज करने पर, रीपरचेज करने पर, तो उसको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे। So profit on redemption of debenture या cancellation of debenture account debit to capital reserve. और अगर लॉस है तो लॉस की एडजस्ट करने की एंट्री होगी, capital reserve account debit, security premium account debit to loss on redemption of debentures. Means हम loss on redemption of debentures को दो सरप्लस से अपने राइट ऑफ कर सकते हैं। क्या टू सरप्लस हमारे पास अवेलेबल है, कैपिटल रिजर्व और सिक्योरिटी प्रीमियम का balance. Okay, then second option है कि when sinking fund exist. Okay, lastly क्या था कि हमारा सिंकिंग फंड एग्जिस्ट नहीं है। अब सिंकिंग फंड अगर एग्जिस्ट है, हमने बनाया है अपना सिंकिंग फंड, तो फिर क्या होगा, सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट जो आपने किया है उसको सेल करने की एंट्री जो है वो एक और ऐड हो जाएगी, बाकी सेम एंट्रियाँ हैं। ओके, तो सेल करने की एंट्री क्या होगी, ये आपके सामने है, bank account debit, debenture redemption fund debit. अगर प्रॉफिट हो रहा है ऑन सेल, सॉरी अगर लॉस हो रहा है on sale of investment then and to debenture redemption investment, क्योंकि इन्वेस्टमेंट सेल हो रही है तो क्रेडिट करेंगे। एंड अगर interest on debenture redemption fund investment, जितने टाइम तक आपने रखा है इन्वेस्टमेंट को उतने टाइम का इंटरेस्ट आपके पास कोई अक्रूड था वो रिसीव होने की एंट्री है। And to debenture redemption fund mean sinking fund, अगर प्रॉफिट हो रहा है on sale of debenture redemption fund investment. Clear? तो ये सेल करने की एंट्री पहले आपने करना है, फिर सेल करने से जो भी प्रोसीड्स होगा उसका यूज़ करेंगे हम मार्केट से अपनी सिक्योरिटीज़ को परचेज़ करने के लिए, तो वही एंट्री है। नेक्स्ट हमारी परचेज़ करने की।
On debentures account debit to bank. Okay, then अगर आपने लॉस पर परचेज किया है तो नेक्स्ट एंट्री हो जाएगी आपकी debentures account debit to loss on cancellation debenture debit to own debenture to profit on cancellation. Okay, profit हो सकता है या लॉस, कोई भी एक अकाउंट आपका एग्जिस्ट करेगा एक टाइम पर, दोनों नहीं होंगे। क्लियर? तो फर्स्ट परचेज करने की एंट्री है, सेकंड उन एंड उसको कैंसिल करने की एंट्री है सिक्योरिटीज़ को, मीन्स debentures को। Then profit या लॉस है उसको ट्रांसफ़र करने की एंट्री सीआर में, प्रॉफिट को ऐड करेंगे कैपिटल रिजर्व में और अगर लॉस है तो उसको एडजस्ट कर देंगे, मतलब उतना हमारा सरप्लस जो है वो कम हो जाएगा। Capital reserve debit, security premium debit to loss on cancellation of debentures. Okay, ये एंट्री है। Then आपने जो डिबेंचर रिडम्पशन फंड बनाया था उसको कैंसिल करना होगा, तो उसको जनरल रिजर्व में ट्रांसफ़र करके कैंसिल करते हैं, हमको आपको पता ही है। तो debenture redemption fund sinking fund account debit to general reserve. Okay, ये हमने किया था सिंकिंग फंड वाले मेथड में, तो आप वो देख सकते हैं समझ समझने के लिए। Then आपका सेकेंड मेथड है as an investment. Second case हमारा ये है कि हम डिबेंचर परचेज कर रहे हैं from the open market as an investment. Okay, तो उसमें भी आपकी दो के सिचुएशन होगी, when not not sinking fund exist, when sinking fund exist. तो इसमें भी सेम एंट्रियाँ हैं, बट क्या है कि अगर आपने एज ए इन्वेस्टमेंट रखी है सेकेंड debentures को कैंसिल नहीं किया है तो उतने टाइम का इंटरेस्ट कंपनी को खुद को रिसीव होगा। ओके, जितने भी ऑन परचेज किए हैं ना debentures कंपनी ने, सपोज कि मार्केट में उसके टू थाउजेंड debentures हैं, टू थाउजेंड में से कंपनी ने हंड्रेड debentures जो है रीपर्चेज कर लिए एज ए इन्वेस्टमेंट। तो जब तक भी कंपनी इन हंड्रेड debentures को एज ए इन्वेस्टमेंट रखेगी, मतलब कैंसिल नहीं करेगी, उतने टाइम का इंटरेस्ट जो है वो कंपनी को खुद को रिसीव होगा। और बाकी जो नाइनटीन हंड्रेड debentures होल्डर हैं वो मार्केट में हमारे हैं, तो वो आउटसाइडर को पेमेंट किया जाएगा और हंड्रेड पर कंपनी को खुद को पे किया जाएगा इंटरेस्ट ऑन ऑन debentures के नेम से। ओके, तो उसी की एंट्री होगी वो देख लेते हैं, बाकी सेम एंट्रियाँ होंगी। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि when no sinking fund exist तो क्या एंट्री होगी इंटरेस्ट की, debenture interest account debit to debenture holder to interest on own debenture. जो कंपनी ने ऑन परचेज किए हैं debentures, रीपर्चेज किए उतने इंटरेस्ट और डिबेंचर होल्डर जो हमारे आउटसाइडर्स हैं, ठीक है, आउटसाइडर्स वालों को जितना पेमेंट कर रहे हैं और डिबेंचर इंटरेस्ट में टोटल दोनों को ऐड ऑन करने के बाद ड्यू की एंट्री हो गई। Then payment की एंट्री करेंगे, debenture holder account debit to bank, और फिर इस डिबेंचर को आउटसाइडर को जितना पेमेंट करा है उसको प्रॉफिट एंड लॉस से एडजस्ट करेंगे, P and L account debit to debenture interest, और ऑन डिबेंचर जितना दिया है interest on debenture interest on own debenture account debit to P N L. Okay, ये प्रॉफिट है तो इसलिए प्रॉफिट में ऐड करेंगे, और ये जो लॉस है आउटसाइडर को दिया है इसलिए उसको वहाँ से एडजस्ट करेंगे। कि सिंकिंग फंड अगर एग्जिस्ट करता है, वेयर सिंकिंग फंड एग्जिस्ट, तो क्या है आपका जो डिबेंचर इंटरेस्ट है ऑन डिबेंचर पर वो सिंकिंग फंड में ट्रांसफर हो जाएगा। Means debenture interest account debit to debenture redemption fund, कौन सा इंटरेस्ट ऑन ऑन debentures वाला अमाउंट आपका इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा। क्लियर? एंड डिबेंचर होल्डर जो आउटसाइडर है, फाइनली डिबेंचर होल्डर को पेमेंट करने की एंट्री हो जाएगी, debenture holder account debit to bank. Okay, so ये एंट्री करनी है। चलिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन के थ्रू समझ लेते हैं हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम।
करने से पहले एक बात ध्यान रखें कि अगर आपको ये जो इंटरेस्ट वाली एंट्री करनी है ये ऑन डिबेंचर पर, वो तभी करनी है अगर कंपनी ने एज ए इन्वेस्टमेंट रखा है। क्लियर? अगर इमीडिएटली कैंसिल कर देती है कंपनी तो फिर नहीं होगी, तो कंपनी को इमीडिएटली प्रॉफिट हो जाएगा। ओके, तो दोनों केसेस में समझेंगे हम। फर्स्ट है ये हमारा इमीडिएटली कैंसिलेशन का, सेकंड करेंगे एज एन इन्वेस्टमेंट का। तो देखिए पहले XYZ Limited has 5000 10% debenture rupees 100 each outstanding. Okay, outstanding मतलब ऑलरेडी इशूड है। The interest on debentures is paid half yearly on 30th June and 31st December every year. Company is not maintaining any sinking fund for the redemption of debenture. No sinking fund exists. Okay, तो सेकंड जो फर्स्ट कैश था उसकी एंट्री करनी है आपने। On 1st April 2020, the company purchased 500 debenture at the rate rupees 95 each, cum interest for immediately cancellation. Okay, cum interest हुआ या एक्स इंटरेस्ट क्या होता है ये अगर आपने नहीं देखा तो ये भी आप प्रीवियस वीडियो में जाकर देख सकते हैं चैनल पे। Then company ने परचेज़ किया है फॉर इमीडिएटली कैंसिलेशन। देखिए तो इंटरेस्ट की एंट्री नहीं होगी, मतलब कंपनी को इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। Then second purchase क्या है, on first October 2020 the company purchase 600 debenture 90 each ex interest for immediately cancellation. You are required to record the payment of interest on 30 June and 31 December को इंटरेस्ट पेमेंट की एंट्री करनी है आपने। Purchase and cancellation of debentures on purchase और इमीडिएटली कैंसिलेशन की एंट्री करनी है। एंड uh, आपको अजम्पशन करना है कि कंपनी जो रिडम्पशन कर रही है आउट ऑफ प्रॉफिट कर रही है, तो कंपनी जब आउट ऑफ प्रॉफिट रिडीम करती है तो कंपनी को डी आर आर बनाना होता है, राइट। डी आर आर कितना परसेंट, कब कितना परसेंट बनता है किस सिचुएशन में, ये सब हमने एक वीडियो में डिस्कस किया था, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। और जनरली मैं आपको बता दूं कि डी आर आर हमें एटलीस्ट टेन परसेंट बनाना होता है, एटलीस्ट, ओके, मतलब मिनिमम इतना बनाना है, मैक्सिमम कितना भी बना सकती है कंपनी। तो सबसे पहले डी आर आर बनाने की एंट्री करेंगे। क्या होती है डी आर आर बनाने की एंट्री? सरप्लस अकाउंट डेबिट या फिर profit and loss account debit to D R R. कितना आ जाएगा डी आर आर? कितने debentures का आप रिडीम कर रहे हैं through the purchase of debentures? इन दोनों को 500 प्लस 600 मीन्स 1100, 1100 इंटू कितने का एक है आपका 100 का, मीन्स 1,10,000 हो जाएगा। सो आपकी एंट्री जो है surplus account debit to D R R, उसमें 1,10,000 आपने एंट्री करनी है। Clear, 1,10,000। Then second बात कर लेते हैं मेन जो हमारी है कि परचेज़ करने की एंट्री। परचेज़ कंपनी ने कब किया है? फर्स्ट अप्रैल 2020 को। इंटरेस्ट कब के पे करी है कंपनी? जून में या दिसंबर में? तो अप्रैल से पहले इंटरेस्ट कब किया दिया है कंपनी ने? दिसंबर में दिया है। तो दिसंबर से अप्रैल तक मतलब three months, okay, three month का इंटरेस्ट कंपनी का एक्रूड हो जाएगा। कितने नंबर ऑफ debentures के ऊपर? Five fifty thousand, okay, hundred each है ना, तो फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर आप थ्री मंथ्स का थ्री बाई ट्वेल्व इंटू में कितना परसेंट है? टेन परसेंट के अकॉर्डिंगली, तो आपका हो जाएगा twelve hundred fifty, okay, one two five zero आ जाएगा आपका interest on debentures accrued first वाले के लिए। सेकेंड वाले के लिए देखो सेकंड भी हमारा कब परचेज़ किया है? अक्टूबर में परचेज़ किया है। अक्टूबर से पहले इंटरेस्ट कब दिया होगा कंपनी ने? अब जून में दिया होगा, राइट। तो जून से अक्टूबर तक कितना टाइम गैप हो गया? जुलाई, अगस्त, सितंबर, ओके, क्योंकि फर्स्ट थ्री मंथ यहाँ पर भी हो गए। तो थ्री मंथ का निकालेंगे सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर, सिक्सटी थाउजेंड इंटू में three by twelve into ten percent, तो इसका हो जाएगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड। ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड हमारे सेकंड का इंटरेस्ट अक्रूड हुआ है। अब एंट्री ध्यान रखनी है, कम इंटरेस्ट में हमें पता है प्राइस में एडेड है, एक्स इंटरेस्ट उसमें एडेड नहीं है तो एक्स्ट्रा ऐड करके फिर पेमेंट की एंट्री करेंगे। यहाँ से भी समझ सकते हैं आप, ये वर्किंग नोट है, अगर आपको कैलकुलेशन नहीं समझ में आई है तो चलिए एंट्री देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, सबसे पहले क्या है, डीआरआर क्रिएट करने की एंट्री है one lakh ten thousand surplus account debit to debenture redemption reserve. और इसके बाद परचेज करने की entry first April twenty twenty को क्या एंट्री होगी परचेज करने की, इमीडिएटली कैंसिलेशन है। Okay, debenture account debit, debenture interest account debit to bank to profit on cancellation. Debenture interest में क्या आएगा, इंटरेस्ट जितना कैलकुलेट किया है ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी, डिवेंचर में कितना आएगा, नॉमिनल वैल्यू जो है फिफ्टी थाउजेंड, बैंक में फाइव हंड्रेड डिवेंचर परचेज किया, नाइन्टी फाइव ईच किया है, तो मल्टीप्लाई करके सिंपली आपका बैलेंस आ जाएगा। और प्रॉफिट में कितना आएगा, बैलेंसिंग फिगर जो बचेगा, ओके, डेबिट में इन दोनों को ऐड करके माइनस कर दो फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, तो आपका बैलेंसिंग फिगर प्रॉफिट हो जाएगा ऑन कैंसिलेशन। क्लियर। अब कंपनी जो है इंटरेस्ट पेमेंट कब करेगी, <clears throat> जून में करेगी, राइट। तो जून में इंटरेस्ट पेमेंट करने की एंट्री है आपकी, ये देखिए। और सेकंड परचेज क्योंकि कब किया है, अक्टूबर में किया है, अक्टूबर से पहले हमें इंटरेस्ट देना होगा, तो debenture interest account debit to bank, to bank किसको, और आउटसाइडर्स को, ओके, आउटसाइडर को पेमेंट कर रही है। कंपनी के टोटल debentures कितने थे, फाइव थाउजेंड थे। फाइव थाउजेंड में से कंपनी ने कितने, फाइव हंड्रेड debentures का बायबैक कर लिया, मतलब ऑन परचेज कर लिया, तो कितने बचे, forty five hundred. Forty five hundred into hundred each मतलब फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया, राइट। तो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर टेन परसेंट के अकॉर्डिंग सिक्स मंथ का debentures आप, अ, इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, जो कि आपका twenty two thousand five hundred आ जाएगा। क्लियर। सिक्स मंथ का क्यों चार्ज किया, क्योंकि इन जो हमारे forty five hundred number of debentures है उन पे कोई इफेक्ट नहीं किया ना, उनको तो हमने नहीं परचेज़ किया, जो परचेज़ करके हमने कैंसिल कर दिया बस उतने कम हो जाएंगे हमारे टोटल में से, ठीक है, फाइव हंड्रेड। तो इसलिए इनको पूरा सिक्स मंथ्स का मिलेगा, और जो कैंसिल हुए हैं उनको सिर्फ जब तक कैंसिल हुए हैं तब तक का इंटरेस्ट देंगे, मतलब थ्री मंथ्स का। क्लियर। Then है नेक्स्ट कंपनी ने सेकंड परचेज़ किया है, कब सेकंड परचेज़ किया है, अक्टूबर में, तो परचेज़ करने की और इमीडिएटली कैंसिलेशन की एंट्री है। Debenture interest account debit, debenture account debit, debenture interest account debit to bank to profit on cancellation, और ये हमें पता है एक्स इंटरेस्ट वाला केस है। तो <clears throat> debenture अकाउंट में आएगा हमेशा nominal value sixty thousand, debenture account में आएगा इंटरेस्ट हमने कैलकुलेट किया है फिफ्टीन हंड्रेड, और बैंक, बैंक में क्या करेंगे, इंटरेस्ट को ऐड करने के बाद पेमेंट करेंगे। तो मल्टीप्लाई किया पहले नाइन्टी के अकॉर्डिंगली, फिर फिफ्टीन हंड्रेड इंटरेस्ट ऐड कर दिया, तो पे-, पेमेंट आ गया आपका fifty five thousand five hundred, और profit on cancellation balancing figure हो जाएगा sixty six thousand rupees.
क्लियर? Then उसके बाद फिर हमारा दिसंबर आ गया। दिसंबर में इंटरेस्ट पेमेंट की एंट्री होगी। अगेन अब कितने नंबर ऑफ debentures को इंटरेस्ट पेमेंट किया जाएगा? टोटल फाइव थाउजेंड थे, फाइव हंड्रेड ऑलरेडी कैंसिल हो गए, बचे फोर्टी फाइव हंड्रेड, उसमें से सिक्स हंड्रेड अगेन पर कैंसिल कर दिए तो कितने बच गए? Thirty nine hundred. Means thirty nine hundred debenture holder हमारे मार्केट में है, उनको इंटरेस्ट पे किया जाएगा for the six months. Okay, तो थर्टी नाइन थाउजेंड हंड्रेड का मतलब क्या है? Three lakh ninety thousand, ten percent के अकॉर्डिंगली सिक्स मंथ्स का, तो आपका नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाएगा। ओके, then lastly क्या है, हमारा ईयर जो है एंड हो गया, हमारा फाइनेंशियल ईयर जो है वो क्लोज हो गया। उसके बाद हमें इंटरेस्ट ट्रांसफर करना पड़ेगा पी एन एल अकाउंट में, तो P statement of P N L account debit to debenture interest कितना आया? Forty four thousand seven fifty. ये कैसे आया? जितना भी आपने इंटरेस्ट पेमेंट किया है debentures होल्डर को, उसको ऐड कर लीजिए। जैसे कि सपोज फर्स्ट है हमारा ये नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसको ऐड किए। सेकेंडली हमारा ये फिफ्टीन हंड्रेड, थर्ड है twenty two thousand five hundred and lastly fourth यहाँ पर आपने किया था ट्वेल्व फिफ्टीन, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी का। सबको ऐड करेंगे तो आपका इतना ही आ जाएगा forty four thousand seven fifty, उसको पी एन एल से हमने एडजस्ट कर लिया। Then finally profit हमें जो हुआ है ऑन कैंसिलेशन debenture, उसको ट्रांसफ़र करेंगे सी आर अकाउंट में। तो नाइन थाउजेंड सेवन फिफ्टी कैसे आया है? आपने टू टाइम परचेज़ किए हैं और इमीडिएटली कैंसिलेशन किया है। तो सेकंड परचेज़ का हमारा प्रॉफिट था सिक्स थाउजेंड, फर्स्ट परचेज़ का हमारा प्रॉफिट था थ्री सेवन फाइव ज़ीरो, तो टोटल हो गया nine thousand seven fifty. Okay, I hope कि आपको समझ में आया होगा कि कैसे क्वेश्चन किया। ये इमीडिएटली कैंसिलेशन का था दोनों केसेस में, एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट में। सेकंड देख लेते हैं कि कंपनी एज ए इन्वेस्टमेंट अगर परचेज करती है तो क्या एंट्री होगी। ये देखिए, ये एज ए इन्वेस्टमेंट वाला क्वेश्चन है। Sugandha limited issue ten thousand twelve percent debenture of rupees hundred each on first April two thousand seventeen. मतलब आज इशू कर रही है तो आपको इशू की एंट्री भी करनी होगी। Interest is payable on thirty September and thirty first March every year, interest payment की एंट्री होगी। On first July two thousand eighteen the company purchase thousand of its own debenture at rupees ninety six ex interest as investment. ठीक है, फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड एटीन कंपनी परचेज किया है थाउजेंड debentures नाइन्टी सिक्स में एक्स इंटरेस्ट वाला केस है और एज ए इन्वेस्टमेंट परचेज किया है, इमीडिएटली कैंसिलेशन नहीं है। Then second purchase किया है ऑन फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को। The company purchase another two thousand of its own debenture rupees ninety six cum interest. Okay, यहाँ पर कम इंटरेस्ट है और ये भी अगेन एज ए इन्वेस्टमेंट है। Then on March two thousand eighteen, okay eighteen नहीं है यहाँ पर, टू थाउजेंड नाइनटीन है, मिसप्रिंट है, थोड़ा सही कर लेना आप। Two thousand nineteen the company cancel its own debentures. Okay, मतलब नेक्स्ट ईयर कंपनी ने जितने भी परचेज किए थे, मतलब टोटल थ्री थ्री थाउजेंड उनको कैंसिल कर दिया है। The company follow the financial year April March, company का फाइनेंशियल ईयर अप्रैल मार्च वाला है as an accounting year. Then journalize the above transaction in the books of Sugandha 17 18 को और 18 19 को. Assume that the all the compliance regarding the DRR DRI has been completed before making the redemption. क्या मतलब है?
कंपनी ने redemption करने के पर्पज़ से जो डी आर फंड बनाया था और इन्वेस्टमेंट बनाया था उसको सेल कर दिया है, सब कुछ कर लिया, बस आपने इनकी एंट्री करनी है परचेज़ करने की। तो सबसे पहले कंपनी इशू कर रही है ten thousand debentures hundred each first April two thousand seventeen को, तो इशू की एंट्री होगी। इशू की एंट्री क्या होती है आपको बताइए, bank account debit to debentures account कितना हो जाएगा, ten lakh. Okay, ten thousand to hundred तो टेन लाख हो गया फर्स्ट अप्रैल को। उसके बाद कंपनी क्या परचेज़ कब कर रही है debentures buy back on purchase कब कर रही है, first July two thousand eighteen, मतलब कि मार्च के बाद, तो मतलब नेक्स्ट ईयर में कर रही है। तो इस ईयर में सिर्फ हमारी क्या होगी, सिंपल इंटरेस्ट की एंट्री होगी, एक तो सितंबर में, सेकेंडली मार्च में, फिर उसके बाद परचेज की एंट्री होगी। तो यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट की एंट्री की है thirty September two thousand seventeen को, debenture interest account debit to bank, कितना टेन था, टेन लाख के ऊपर ट्वेल्व परसेंट हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है क्वेश्चन में, और सिक्स मंथ्स का। ओके, तो आपका सिक्सटी थाउजेंड हो गया सितंबर का। अब सेकेंड इंटरेस्ट की पेमेंट करेंगे थर्टियथ थर्टी फर्स्ट मार्च को टू थाउजेंड एटीन में। क्लियर? तो सेम एंट्री है, ये देखिए सेम एंट्री सेम अमाउंट है हमारा, debenture interest account debit to bank sixty thousand. कैसे, वही twelve lakh sorry ten lakh का ट्वेल्व परसेंट से सिक्स मंथ्स का, तो आपका सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा। उसके बाद ईयर एंड हो गया तो पी एन एल में ट्रांसफर करेंगे। टोटल इंटरेस्ट पेमेंट जितना किया आपने कितना, one lakh twenty thousand. Okay, two time pay किया है ना, सिक्सटी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड, तो आपका total one lakh twenty thousand हो गया। उसके बाद कंपनी ने परचेज़ किया है first July two thousand eighteen को, तो परचेज़ की एंट्री है on debenture account debit, debenture interest account debit to bank. कौन सा केस था आपका, ex interest. Okay, ex interest था, तो सबसे पहले इंटरेस्ट में आएगा, हमने इंटरेस्ट कैलकुलेट किया थ्री थाउजेंड। अच्छा, इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं किया हमने, मैं समझा देती हूँ आपको कैसे कैलकुलेट करना है। ये देखिए कंपनी ने कब परचेज़ किया है, जुलाई में परचेज़ किया है 2018 को। इससे पहले इंटरेस्ट कंपनी ने कब दिया है, मार्च में दिया है। तो मार्च से जुलाई तक कितना टाइम गैप हो गया, मार्च से अप्रैल, मई, जून, थ्री मंथ्स हो गए। ओके, थ्री मंथ्स का आप निकालेंगे इंटरेस्ट किसके ऊपर, वन थाउजेंड आपने debentures परचेज़ किया है, बाय बैक किया, तो वन थाउजेंड का मतलब क्या है, one lakh. Okay, one lakh के ऊपर आपने निकालना है ट्वेल्व परसेंट से इंटू में थ्री मंथ्स का। ओके, थ्री मंथ्स का, तो आपका थ्री थाउजेंड इंटरेस्ट आ जाएगा। क्लियर? सेकंड परचेज जो किया है कंपनी ने कितने किए हैं, टू थाउजेंड किए हैं। ओके, तो कब परचेज किया है कंपनी ने, फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को किया है। इससे पहले कंपनी ने इंटरेस्ट कब दिया है, सितंबर में दिया है। तो सितंबर से जनवरी, नो ये सितंबर से जनवरी तक, सितंबर से जनवरी तक मतलब क्या हो गया आपका, सितंबर के बाद क्या होता है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ओके, फर्स्ट जनवरी वो तो आएगा नहीं, तो थ्री मंथ्स इसके ऊपर भी हो गया आपका। तो टू लाख के ऊपर टू लाख इंटू में ट्वेल्व परसेंट इंटू में three months three by twelve तो आपका कितना हो जाएगा? थ्रू टू जा सिक्स सिक्स थाउज़ेंड आपका इसका इंटरेस्ट हो जाएगा। क्लियर तो चलिए अब एंट्री देख लेते हैं। देखिए एंट्री तो पता ही है आपको on debenture account debit interest debenture account debit to bank तो इंटरेस्ट में तो इंटरेस्ट हमने कैलकुलेट किया फ़र्स्ट का थ्री थाउज़ेंड आया है बैंक में, क्योंकि एक्स वाला केस है तो ऐड करके आएगा इंटरेस्ट को। तो नाइन्टी सिक्स में परचेज़ किए हैं thousand debentures ninety six thousand हो गया प्लस इंटरेस्ट थ्री थाउज़ेंड तो नाइन्टी नाइन थाउज़ेंड पेमेंट करेंगे। और ऑन डिवेंचर में बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा आपका, ठीक है ninety nine minus three thousand करके। उसके बाद क्या है कंपनी का सितंबर आ गया, सितंबर आ गया तो अब इंटरेस्ट पेमेंट करना होगा। अब यहाँ पर देखिए टू टाइप्स के डिवेंचर होल्डर है कंपनी के, एक तो कंपनी खुद है और एक दूसरे आउटसाइडर्स हैं। आउटसाइडर कितने हैं कंपनी के? टोटल टेन थाउज़ेंड debentures है कंपनी के, जिसमें से थाउज़ेंड कंपनी ने ऑन परचेज कर लिए हैं। तो आउटसाइडर कितने हैं? मतलब नाइन थाउज़ेंड है। नाइन थाउज़ेंड का मतलब क्या हो गया? नाइन लैक्स। तो नाइन लाख के ऊपर आपको निकालना होगा, एक सेकेंड, नाइन लाख के ऊपर आपको ट्वेल्व परसेंट से सिक्स मंथ का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि ये आउटसाइडर्स हैं, इनके इंटरेस्ट पर तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ओके, तो सेम कैलकुलेट किया आपने तो आपका आ जाएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड। ये देखिए यहाँ पर लिखा भी है फिफ्टी फोर थाउजेंड। और सेकेंडली आप कंपनी के पास कितने हैं? कंपनी के पास है वन थाउजेंड। वन थाउजेंड मतलब कि वन लाख, वन लाख का ट्वेल्व परसेंट से इंटू में थ्री मंथ्स का, थ्री बाय ट्वेल्व, क्योंकि थ्री मंथ्स का ऑलरेडी कंपनी को दे दिया है परचेज़ करने के टाइम पर ये, और सेकंड थ्री थाउजेंड जो है वो कंपनी को थ्री मंथ्स का, अगले थ्री थ्री मंथ्स का कंपनी को आप दे रहे हैं हम, और total payment fifty seven thousand का पेमेंट करेंगे। क्लियर। Then उसके बाद कंपनी का क्या है, जनवरी आ गया, जनवरी में कंपनी ने सेकंड परचेज़ किया है तो सेकंड परचेज़ करने की एंट्री होगी। On debenture account debit debenture interest to bank. Interest में तो सिक्स थाउजेंड आ जाएगा, सेकंड का हमने कैलकुलेट किया था बैंक में, क्योंकि ये कम इंटरेस्ट वाला केस है तो इंटरेस्ट ऐड नहीं करेंगे, सिंपली मल्टीप्लाई करके पेमेंट कर देंगे और हमारा ऑन डिवेंचर बैलेंसिंग फिगर में आ जाएगा। Then अब उसके बाद कंपनी का मार्च आ गया, मार्च में इंटरेस्ट देना है सेम। अब कंपनी के पास कितने debentures हैं, वन थाउजेंड पहले परचेज़ किया, टू थाउजेंड अब परचेज़ किया, मतलब थ्री थाउजेंड debentures है। पर दोनों का अलग अलग इंटरेस्ट निकालना होगा आपको, क्योंकि वन थाउजेंड के ऊपर तो सिक्स मंथ का इंटरेस्ट देना है आपने ट्वेल्व परसेंट से, और टू थाउजेंड के ऊपर थ्री मंथ्स का इंटरेस्ट देना है आपने ट्वेल्व परसेंट से। क्लियर। बाकी कितने बच गए मार्केट में, आपने टेन थाउजेंड में से टेन थाउजेंड में से थ्री थाउजेंड तो ऑन परचेज कर लिए, तो कितने बचे, सेवन थाउजेंड। सेवन थाउजेंड मतलब सेवन लाख, तो सेवन लाख के ऊपर पूरा सिक्स मंथ का ट्वेल्व परसेंट से। ओके, तो सेवन लाख इंटू में ट्वेल्व परसेंट इंटू में सिक्स मंथ आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका फोर्टी टू थाउजेंड आ जाएगा। और सेकेंडली आप निकालेंगे वन लाख जो कंपनी ने पहले परचेज़ किए थे ट्वेल्व परसेंट से इंटू में सिक्स मंथ का, तो आपका सिक्स थाउजेंड ये आ जाएगा। और सेकेंड ऑन परचेज जो किया है कंपनी ने टू लैक्स, टू लाख के ऊपर ट्वेल्व परसेंट से इंटू में थ्री मंथ्स का, थ्री बाय ट्वेल्व। अब इसके ऊपर थ्री मंथ्स का क्यों निकाला हमने, क्योंकि थ्री मंथ्स का अभी अभी हमने इमीडिएटली पे किया है ना, यहाँ पर देखो ये जो सिक्स थाउजेंड है ये थ्री मंथ्स का ही तो पे किया है, इसलिए अब नेक्स्ट थ्री मंथ्स का मिलेगा सिर्फ ये ऑन debentures वालों को सेकंड। और टोटल आप पेमेंट कर देंगे यहाँ पर फिफ्टी फोर थाउजेंड का। Then year and हो गया है तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा इंटरेस्ट को। तो कितना पेमेंट किया आपने, पूरा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का। कैसे आप इसको ऐड ऑन करके देख सकते हैं कितनी बार आपने डिबेंचर इंटरेस्ट अकाउंट को डेबिट किया है। देखिए फर्स्ट यहाँ पर फिफ्टी फोर थाउजेंड के लिए हुआ है, सेकेंडली यहाँ पर सिक्स थाउजेंड के लिए हुआ है, then third इसके और ऊपर जाएंगे हम ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी सेवन थाउजेंड इसको भी ऐड कर लीजिए, थ्री थाउजेंड इसको भी ऐड कर लीजिए, तो टोटल आपका वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा, जो कि हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से चार्ज करना है, एडजस्ट करना है। ओके, उसके बाद on as a on debenture interest आपने मतलब कंपनी ने खुद को अपने आप को कितना इंटरेस्ट दिया है उसको भी ऐड कर लो आप। यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट ऑन ऑन debentures कितना है, थ्री थाउजेंड है। इंटरेस्ट ऑन ऑन डिबेंचर कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड। ट्वेल्व और थ्री कितना हो गया, फिफ्टीन थाउजेंड। तो फिफ्टीन थाउजेंड आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे पी एन एल अकाउंट में, यहाँ पर देखिए, ठीक है। उसके बाद कंपनी ने क्या किया है, फिर कैंसिल कर दी जितने भी कंपनी ने डिबेंचर परचेज़ किए हैं ना, अभी तक उनको एज ए इन्वेस्टमेंट रखा है, राइट। अब उनको कैंसिल कर दिया है कब, मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन को। तो कैंसिलेशन की एंट्री होगी, कंबाइन एंट्री की है। टोटल कितना ऑन परचेज किया है, थ्री थाउजेंड। थ्री थाउजेंड मतलब थ्री लाख। ओके, थ्री लाख पे टू ऑन डिबेंचर कितना हो गया, ऑन डिबेंचर आपने जितने भी डेबिट किए थे उन सबको क्रेडिट किया है। यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए फर्स्ट परचेज़ किया था वहाँ पर नाइन्टी सिक्स था, सेकंड परचेज़ के टाइम पे आपका कितना है, वन लाख एटी सिक्स है। ओके, तो ninety six thousand plus one lakh eighty six thousand तो कितना हो गया, six six twelve two eight one two, two lakh eighty two thousand आपका ऑन परचेज में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ये है ऑन परचेज में आपका two lakh eighty two thousand आपने क्रेडिट करना है और प्रॉफिट वही बैलेंसिंग फिगर आपका जो है प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन हो जाएगा, जिसको कि बाद में आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र करेंगे। Profit on cancellation account debit to capital reserve. Okay, तो ये है आपका एज ए इन्वेस्टमेंट और as a immediately cancellation under the cum interest, under the ex interest, when sinking fund exist, when sinking fund not exist, हमने सब कर लिया। I hope कि आपको वीडियो जो टॉपिक है वो क्लियर हुआ होगा। अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो को दोबारा से आप रिपीट करके देख लीजिए। ओके, तो वीडियो पसंद आई अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.